नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आइए देखते हैं सुर्खियां। महाराष्ट्र के रायगढ़ में संदिग्ध नाव मिलने से फैली सनसनी, एनआईए ने तीन लोगों को किया गिरफ्तार। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस का खुलासा, मस्कट से यूरोप जा रही थी ऑस्ट्रेलियाई बोट, हाई टाइड से भारत पहुंची, दुबई की एजेंसी के थे हथियार। बंगाल के पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी और उनकी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी को नहीं मिली राहत, कोर्ट ने 31 अगस्त तक बढ़ाई न्यायिक हिरासत, शिक्षक भर्ती मामले में ईडी ने की है कार्रवाई। झूठे केस में फंसे लोगों को मुआवजा देने की व्यवस्था बनाने से सुप्रीम कोर्ट ने किया इनकार, कहा यह सरकार को देखना चाहिए, हम आदेश देकर इसे जटिल नहीं बनाना चाहते। मामूली बढ़त के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स 38 अंकों की तेजी के साथ साठ हजार दो सौ अट्ठानवे पर हुआ बंद, निफ्टी 12 अंकों की तेजी के साथ सत्रह हजार नौ सौ छप्पन अंक पर हुआ बंद। तो ये थी सुर्खियां। आइए अब बढ़ते हैं आगे। आज की सबसे बड़ी खबर जुड़ी है बिल्किस बानो के साथ हुई नाइंसाफी से। बिल्किस के 11 गुनाहगार जेल से बाहर आ चुके हैं। नारी सम्मान का आह्वान करने वाले पीएम मोदी अब फंस चुके हैं। बेटी के बलात्कारियों की रिहाई क्यों हुई, अब ये सवाल पीएम मोदी से देश पूछ रहा है। इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा। बात होगी मुश्किल में फंसे योगी की मंत्री की, जो जा सकते हैं जेल। तो एक बार फिर किसानों ने मोदी सरकार के खिलाफ छेड़ दिया है आंदोलन। साथ ही आपको बताएंगे कि गुजरात को लेकर क्या है कांग्रेस का एक्शन प्लान। इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से हम आपको करवाएंगे रूबरू। तो बढ़ते हैं आगे आज की सबसे बड़ी खबर की ओर। बिल्किस बानो के मामले में बीजेपी सरकार फंस गई। नारी सम्मान का आह्वान करने वाले पीएम मोदी से लोग सवाल पूछ रहे हैं कि बिल्किस बानो के 11 गुनहगारों को जेल से रिहा क्यों किया गया। वहीं बिल्किस बानो को अब rahul gandhi का भी साथ मिल गया है। rahul gandhi ने बिल्किस बानो को देश की बेटी बताया है, तो वहीं टीएमसी नेता महुआ मोइत्रा ने बीजेपी पर बड़ा हमला बोला है। बिल्किस बानो पर कैसे फंस गए पीएम मोदी, देखते हैं इस रिपोर्ट में। बिल्किस बानो के जख्मों पर गुजरात की बीजेपी सरकार ने नमक छिड़कने का काम किया है। वहीं बिल्किस बानो भी कह चुके हैं कि इंसाफ से उनका भरोसा उठ चुका है। गुजरात की बीजेपी सरकार ने बिल्किस बानो से गैंगरेप और उनके परिवार के 7 सदस्यों की जान लेने के मामले में दोषी ठहराए गए सभी 11 गुनहगारों को जेल से रिहा कर दिया। इसको लेकर कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने मोदी सरकार पर बड़ा हमला बोला है। राहुल ने ट्वीट करके लिखा, उन्नाव भाजपा एमएलए को बचाने का काम, कठुआ बलात्कारियों के समर्थन में रैली, हाथरस बलात्कारियों के पक्ष में सरकार, गुजरात बलात्कारियों की रिहाई और सम्मान, अपराधियों का समर्थन महिलाओं के प्रति भाजपा की ओछी मानसिकता को दर्शाता है। ऐसी राजनीति पर शर्मिंदगी नहीं होती प्रधानमंत्री जी। बिल्किस बानो के गुनहगारों की रिहाई को लेकर गुजरात की बीजेपी सरकार से लेकर पीएम मोदी फंसते नजर आ रहे हैं।
खासतौर से पीएम मोदी जो नारी सम्मान का दम भरते हैं, उनकी खामोशी से साफ है कि गुजरात की बीजेपी सरकार के इस फैसले को उनका समर्थन भी है। इसको लेकर टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने बीजेपी पर वार किया। महुआ ने एक के बाद एक तीन ट्वीट किए। उन्होंने लिखा, किसी भी महिला का न्याय इस तरह कैसे खत्म हो सकता है? अमित शाह, नरेंद्र मोदी, भारत भारतीयों, आज वे सभी स्वयंभू टीवी एंकर कहां चिल्ला रहे हैं? क्या हुआ? बिल्किस बानो पर पैनल डिस्कशन के लिए बिग डैडीज ने आगे नहीं बढ़ाया। नेशन वांट टू नो, देश को तय करना चाहिए कि बिल्किस बानो महिला है या मुस्लिम। मीडिया से बात करते हुए बिल्किस ने कहा था कि मुझे हमारे देश की सर्वोच्च अदालतों पर भरोसा था, मुझे सिस्टम पर भरोसा था और धीरे-धीरे दुख के साथ जीना सीख रही थी, लेकिन दोषियों की रिहाई ने मेरी शांति छीन ली है और इंसाफ पर मेरे विश्वास को हिला दिया है। मेरा दुख और मेरा डगमगाता विश्वास सिर्फ मेरे लिए नहीं है, बल्कि उस हर महिला के लिए है जो अदालतों में इंसाफ के लिए संघर्ष कर रही है। गुजरात को जीतने के लिए देश की बेटी के साथ हुई इस नाइंसाफी को ये देश कभी नहीं भूलेगा और आने वाले वक्त में बीजेपी को इसकी कीमत चुकानी होगी। कीमत तो योगी के मंत्री को भी अपने गुनाह की चुकानी होगी, वो भी जेल जाकर। योगी सरकार अपने मंत्रियों के चलते मुसीबत में फंसी है। कहीं किसी मंत्री के नाम पर वारंट जारी होता है तो कहीं किसी दूसरे मंत्री के नाम पर, और अब एक और मंत्री के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट की तैयारी हो गई है। योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री राकेश सचान के खिलाफ कभी भी एफआईआर दर्ज हो सकती है। कोर्ट का आदेश इन दिनों जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें सचान पर एफआईआर दर्ज करने के निर्देश दिए गए हैं। अब सत्ता के दबाव और मंत्री के रसूख के चलते एफआईआर दर्ज नहीं हुई, लेकिन अब कोर्ट का मंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने का आदेश सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिससे योगी सरकार में कानून व्यवस्था की स्थिति पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि जब कोर्ट ने एफआईआर दर्ज करने का आदेश दिया है तो मामले में पुलिस ने अब तक एफआईआर दर्ज क्यों नहीं की है। दावा किया जा रहा है कि देर सवेर ही सही सचान पर एफआईआर दर्ज होगी। कोर्ट से सजा के दस्तावेज लेकर भागने का मामला गैर जमानती धाराओं का अपराध है। ऐसे में राकेश सचान का जेल जाना भी तय माना जा रहा है और ऐसा हुआ तो सचान का मंत्री पद जाना भी तय है। लेकिन सवाल है कि क्या योगी की पुलिस अपने ही मंत्री को अरेस्ट कर जेल भेजेगी? जो पत्र वायरल हो रहा है उसमें अपर मुख्य महानगर मजिस्ट्रेट तीन आलोक यादव ने लिखा है, मेरी कोर्ट में अभियुक्त राकेश सचान को दोषी करार दिया गया है, जिसके बाद उन्हें न्यायिक अभिरक्षा में लेने के निर्देश दिए गए हैं। अभियुक्त की सजा के बिंदु को सुना गया, दंड की अवधि तय की गई। मैंने अपने अर्दलीय को आदेश टाइप करने को कहा और विश्राम कक्ष में चला गया। जब लौट कर आया तो बताया गया कि अभियुक्त राकेश सचान पत्रावली लेकर न्यायिक अभिरक्षा से फरार हो गए हैं। न्यायालय में कार्यरत रीडर को आदेश दिया जाता है कि इस मामले में अभियुक्त के खिलाफ संबंधित थाने में तहरीर देते हुए सुसंगत धाराओं में एफआईआर दर्ज कराना सुनिश्चित करें। कोर्ट का आदेश पुलिस तक पहुंच चुका है, लेकिन मामला दर्ज नहीं हुआ है। इसे लेकर कानपुर के joint police commissioner Anand Prakash Tiwari ने कहा, कि मामले की जांच की जा रही है। रक्षाबंधन, स्वतंत्रता दिवस और अब जन्माष्टमी पर लॉ एंड ऑर्डर संभालने के चलते जांच पूरी करने का समय नहीं मिल सका। जल्द ही जांच पूरी करके संबंधित कोर्ट को रिपोर्ट दी जाएगी। साफ है पुलिस मामले को टालने की कोशिश कर रही है, लेकिन कब तक सचान को गिरफ्तार करना ही होगा। सीएम योगी अपने मंत्रियों की कारगुजारियों से परेशान हैं, तो वहीं अब किसानों ने पीएम मोदी को परेशान कर दिया है। आज से एक बार फिर किसानों ने बीजेपी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। भारतीय किसान यूनियन टिकैत ग्रुप के बैनर तले उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में विरोध प्रदर्शन हो रहा है। ये धरना प्रदर्शन करीब 75 घंटे तक चलेगा। तीन दिन से ज्यादा चलने वाले इस धरना प्रदर्शन में 31 संगठन शामिल हैं। मोदी सरकार के खिलाफ संयुक्त किसान मोर्चा का 75 घंटे तक चलने वाला धरना प्रदर्शन शुरू हो गया है। किसानों के इस आंदोलन ने एक बार फिर पीएम मोदी को परेशान कर दिया है। धरना स्थल पर कमिश्नर और आईजी रेंज के प्रशासनिक अधिकारियों की मौजूदगी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि बीजेपी किसानों से किस कदर डरी हुई है। किसान नेताओं के मंच पर पंजाब से आए किसान नेता, भाकियू नेता राकेश टिकैत के साथ साथ मेधा पाटकर भी मौजूद हैं। पंजाब से हजारों किसान बुधवार को उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी पहुंच गए थे। संयुक्त किसान मोर्चा ने लखीमपुर खीरी हिंसा मामले में न्याय की मांग के लिए 18 से 21 अगस्त तक विरोध प्रदर्शन करने का फैसला किया है।
पिछहत्तर घंटे यहाँ पर हमको रहना है, अगर नहीं सुविधा दोगे तो सुविधा हम लेना जानते हैं कि सुविधा कैसे ली जाती है।
राकेश टिकैत की मौजूदगी ने किसानों में जोश भर दिया है। उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार को एक बार फिर झुकना होगा। संयुक्त किसान मोर्चा के धरने में पहुंचे भाकियू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने मोदी सरकार के सामने कई मांगे रखी हैं। उनमें से ये मांगे खास हैं। चार किसानों और एक पत्रकार की जान लेने के मामले में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी को मंत्रिमंडल से बर्खास्त किया जाए और गिरफ्तार करके जेल भेजा जाए। लखीमपुर खीरी हत्याकांड में निर्दोष होते हुए भी जेल में बंद किसानों को तुरंत रिहा किया जाए और उनके ऊपर दर्ज केस फौरन वापस लिए जाएं। एमएसपी की गारंटी और सभी फसलों की बिकवाली एमएसपी के ऊपर होने की गारंटी का कानून बनाए केंद्र सरकार। किसान आंदोलन में किसानों के ऊपर दर्ज मामले वापस लिए जाएं। बिजली बिल 2022 वापस लिया जाए। भारत के सभी किसानों के कर्ज माफ किए जाएं। उत्तर प्रदेश की खंड मिलों की तरफ से जो किसानों की बकाया रकम है वो फौरन दी जाए। अब किसानों की इन मांगों पर मोदी सरकार का क्या रुख रहता है, इस पर सभी की नजरें टिकी हैं। किसान एक बार फिर मोदी सरकार से दो दो हाथ करने के इरादे से मैदान में डट चुके हैं। तो गुजरात में कांग्रेस ने चुनावी शंखनाद कर दिया है। अब कांग्रेस नेता अशोक गहलोत गुजरात चुनाव में बीजेपी से दो दो हाथ करने के लिए मैदान में उतर चुके हैं। गुजरात विधानसभा चुनाव में अब ज्यादा वक्त नहीं बचा है। ऐसे में राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। गुजरात में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के पास बीजेपी के सबसे मजबूत किले में सेंधमारी का मौका है, जिसे पार्टी अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहती है। यही वजह है कि दिग्गज नेताओं ने अभी से प्रचार तेज कर दिया है। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत गुजरात पहुंचे, जहां उन्होंने बीजेपी सरकार के खिलाफ जोरदार हुंकार भरी है। सीएम अशोक गहलोत ने गुजरात के विकास मॉडल पर निशाना साधा। उन्होंने गुजरात मॉडल प्रबंधन को पूरी तरह खोखला बताया।
गहलोत ने कहा कि गुजरात मॉडल पूरी तरह फेल हो चुका है। गांधी के गुजरात में ड्रग्स और शराब धड़ल्ले से बिक रही है। गुजरात सरकार और केंद्र की मोदी सरकार विकास मॉडल का प्रबंधन करने में नाकाम साबित हुई है। इतना ही नहीं, गहलोत ने कहा कि गुजरात और यूपी में कानून व्यवस्था राजस्थान से ज्यादा खराब है। देश में संविधान की धज्जियां उड़ रही हैं। अपने भाषण में कांग्रेस नेता ने राष्ट्रीय एजेंसियों को भी जमकर घेरा। गहलोत ने कहा कि ईडी, IT और सीबीआई देश में शासन कर रहे हैं। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र सरकार इनके उपयोग से ही गिराई गई। गुजरात में बीजेपी ने सभी मंत्रिमंडल को बदलकर नया प्रयोग किया, लेकिन उसे हार का सामना करना पड़ा, क्योंकि जनता अब बीजेपी की चालाकियों को समझ चुकी है। अब गहलोत ने तो बीजेपी सरकार को पूरी तरह से आईना दिखा दिया है, साथ ही इस ललकार से कांग्रेस को भी मजबूत किया है, जिसका फायदा पार्टी को चुनाव में जरूर मिलेगा। इसी के साथ ही बीजेपी की परेशानी बढ़ेगी। अब देखना होगा कि सत्तारूढ़ पार्टी विपक्ष की इस ताकत का कैसे सामना करेगी। गुजरात में सीएम अशोक गहलोत की रणनीति बीजेपी पर भारी पड़ सकती है, तो वहीं बिहार में सीएम nitish kumar के तेवर बीजेपी पर भारी पड़ रहे हैं। nitish kumar से पहले मास्टर कार्तिक सिंह और फिर लेसी सिंह को लेकर सवाल पूछे जा रहे हैं। मास्टर कार्तिक आरजेडी कोटे से मंत्री बने हैं तो लेसी सिंह जेडीयू से। ऐसे में सवाल कि क्या नीतीश इन्हें अपने मंत्रिमंडल से हटाएँगे? आज nitish kumar ने इन सवालों के जवाब दे दिए। नीतीश ने अपने तेवरों से साफ कर दिया कि वो झुकने वाले नहीं हैं। बिहार में जेडीयू विधायक बीमा भारती ने लेसी सिंह के मंत्री बनने पर सवाल उठाए हैं। बीमा भारती का दावा है कि लेसी सिंह का इतिहास अपराधियों वाला रहा है, ऐसे में उन्हें मंत्रिमंडल में जगह नहीं देनी चाहिए। बीमा भारती के बयान को विपक्ष ने भी लपक लिया और वो नीतीश सरकार की घेराबंदी में जुट गया। इस बीच अब nitish kumar ने इस मामले में सख्त रुख अपना लिया है। उन्होंने विपक्ष को नसीहत देने के साथ ही बीमा भारती को भी संकेत दे दिए कि उन्हें कहीं और जाना है तो वो जा सकती हैं। पार्टी में हैं तो पार्टी के खिलाफ सार्वजनिक बयान देने से बचना होगा। अपने मंत्री लेसी सिंह का बचाव करते हुए नीतीश ने कहा कि उन पर जो भी आरोप लगाए गए हैं वो झूठे हैं और ये बातें सभी को मालूम हैं, सब फालतू की बातें हैं। नीतीश ने कहा कि बीमा भारती को पहले प्रेम से समझाया जाएगा कि इस तरह मत बोलो, इसके बाद भी अगर नहीं समझेंगी तो फिर कार्रवाई की जाएगी। नीतीश ने कहा कि बीमा भारती को सार्वजनिक रूप से इस तरह से नहीं बोलना चाहिए, जाने उनसे कौन ये सब कहलवा और बुलवा रहा है। उसको कहीं जाना है तो इधर उधर देख ले, पार्टी में रहकर अगर पार्टी के खिलाफ बयानबाजी करेंगी तो हमें कार्रवाई करनी होगी, उन्हें जहां जाना है जा सकती हैं। दरअसल बीमा भारती भी नीतीश सरकार में मंत्री बनाए जाने का दावा पेश कर रही थी, लेकिन उन्हें मंत्री नहीं बनाया गया, जिसके बाद से ही उन्होंने लेसी सिंह के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। लेकिन अब nitish kumar के सख्त तेवरों के चलते बीमा भारती ने चुप्पी साध ली है। nitish kumar ने बीजेपी को साफ संदेश दे दिया है कि जो करना है कर लो, बिहार में वही होगा जो वो चाहेंगे। तो वही देश में अगले साल कई राज्यों में विधानसभा के लिए चुनाव होंगे। उनमें से एक राज्य कर्नाटक भी है, जहां पर कांग्रेस अपनी खोई हुई जमीन को फिर से हासिल करना चाहती है। यही वजह है कि पार्टी ने अभी से चुनाव के लिए अपनी जान झोंक दी है। पार्टी ने ऐसी चुनावी रणनीति तैयार की है जिससे बीजेपी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। तो क्या है कांग्रेस का प्लान, देखते हैं इस रिपोर्ट में। कर्नाटक में पिछले चुनाव में नतीजों के बाद कांग्रेस ने जेडीएस के साथ गठबंधन किया था, जो ज्यादा समय तक नहीं चल सका। इसका खामियाजा कांग्रेस को सत्ता से हाथ धोकर भुगतना पड़ा। लेकिन इस बार कांग्रेस फूंक फूंक कर कदम रख रही है और उसने गठबंधन न करने का फैसला किया है। कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने राज्य में पार्टी के एकजुट होने का दावा करते हुए कहा कि अगले साल होने वाला विधानसभा चुनाव कांग्रेस अकेले और सामूहिक नेतृत्व में लड़ेगी और कांग्रेस 224 सदस्यीय विधानसभा में से 135 से अधिक सीटें हासिल करेगी। शिवकुमार ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए दावा किया कि कर्नाटक की भारतीय जनता पार्टी की सरकार हर मोर्चे पर पूरी तरह से विफल रही है और उसे पता है कि वह चुनाव नहीं जीत रही है, इसलिए वो ध्रुवीकरण का सहारा ले रही है। मैं ये पूरे विश्वास के साथ कह सकता हूं कि कर्नाटक में डबल इंजन की सरकार कोई योगदान नहीं दे रही है। लोग भी महसूस करते हैं कि कर्नाटक में कोई शासन नहीं है। वहीं सीएम के चेहरे को लेकर भी उन्होंने पार्टी का रुख साफ किया। डीके शिवकुमार ने कहा कि उनको इस बात की परवाह नहीं है कि मुख्यमंत्री कौन होगा, क्योंकि उनकी जिम्मेदारी कर्नाटक की भलाई के लिए कांग्रेस को जीत दिलाने की है। अब डीके शिवकुमार के सीएम वाले बयान से साफ है कि कांग्रेस में कलह खत्म हो गई है। दरअसल पिछले कुछ महीनों में कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और शिवकुमार के बीच मतभेद की खबरें आई हैं। दोनों कांग्रेस की ओर से मुख्यमंत्री पद के प्रबल दावेदार माने जाते हैं, लेकिन उन्होंने सीएम पद पर अब ये बड़ा बयान देकर साफ कर दिया कि पार्टी में पद को लेकर कोई कलह नहीं है। ये एकता चुनाव में भी कांग्रेस को फायदा दिलाएगी। और बुलेटिन के आखिर में बात जम्मू कश्मीर में जीत के लिए बीजेपी के नए पैतरे की। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव को लेकर सुगबुगाहट शुरू हो गई है, जिसके मद्देनजर चुनाव आयोग ने बड़ा फैसला लिया है। जम्मू कश्मीर के मुख्य चुनाव अधिकारी हृदयेश कुमार ने आदेश जारी किया है कि राज्य में रह रहे गैर कश्मीरी लोग भी अब वोटर लिस्ट में अपना नाम दर्ज कराकर वोट डाल सकेंगे, जिसको लेकर महबूबा मुफ्ती ने बीजेपी पर बड़ा आरोप लगाया है। तो क्या कहा है महबूबा मुफ्ती ने, देखते हैं इस रिपोर्ट में। जम्मू कश्मीर में स्पेशल राज्य का दर्जा खत्म होने के बाद पहली बार विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। चुनाव की सरगर्मियों ने घाटी का पारा चढ़ा दिया है। जम्मू कश्मीर में परिसीमन आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक मतदाताओं की संख्या में 20 से 25 लाख की बढ़ोतरी हो सकती है। राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी हृदयेश कुमार सिंह ने दावा किया है कि मतदाताओं की संख्या वर्तमान में छिहत्तर लाख से बढ़कर एक करोड़ से ज्यादा हो जाएगी। चुनाव आयोग की तरफ से इस सिलसिले में मतदाता सूचियों में विशेष संशोधन का काम 15 सितंबर से शुरू होगा। जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया गया था। केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित करने और परिसीमन आयोग के कार्य के चलते मतदाता सूची में संशोधन का काम नहीं हो पाया था। करीब चार साल के बाद मतदाता सूची में विशेष संशोधन करने की मंजूरी चुनाव आयोग की तरफ से दी गई है।
ऐसे में बड़ी संख्या में नए मतदाता बनेंगे। परिसीमन आयोग की रिपोर्ट के आधार पर विधानसभा क्षेत्रों की संख्या तिरासी से बढ़ाकर नब्बे कर दी गई है और लगभग हर विधानसभा क्षेत्र में कुछ न कुछ बदलाव हुआ है। ऐसे में चुनाव आयोग ने विशेष सारांश संशोधन के शुरू करने से पहले की तैयारियां लगभग पूरी कर ली हैं। हर विधानसभा क्षेत्र में चुनाव अधिकारियों की नियुक्ति का काम पूरा हो गया है। मुख्य चुनाव अधिकारी ने कहा है कि परिसीमन आयोग की रिपोर्ट के आधार पर मतदान केंद्रों की निशानदेही का काम पूरा कर लिया गया है। प्रदेश में 600 मतदान केंद्र बढ़े हैं। अब कुल मतदान केंद्रों की संख्या 11,370 हो गई है। मुख्य चुनाव अधिकारी हृदयेश कुमार सिंह की माने तो जम्मू कश्मीर में मतदाता बनने के लिए डोमिसाइल होना जरूरी नहीं है। उन्होंने कहा कि वो उत्तर प्रदेश से हैं, अगर वो जम्मू कश्मीर का मतदाता बनना चाहें तो बन सकते हैं। अनुच्छेद 370 की समाप्ति के बाद मतदाता बनने के लिए भारतीय चुनाव आयोग की निर्देशावली, जो कि देश के अन्य हिस्सों में लागू है, वो जम्मू कश्मीर में भी लागू हो चुकी है। इस फैसले पर पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती ने नाराजगी जताई है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में चुनावों को स्थगित करने संबंधी केंद्र सरकार का फैसला पहले बीजेपी के पक्ष में पलड़ा झुकाना और अब गैर स्थानीय लोगों को वोट देने की इजाजत देने से चुनाव नतीजों को प्रभावित करने के लिए है। असली मकसद स्थानीय लोगों को शक्तिहीन करके बीजेपी को फायदा पहुंचाने की कोशिश है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।